नमस्कार, Chanakya IAS academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्नों के साथ। कल दो प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें पहला प्रश्न कि आयुष्मान सहकार योजना निम्न में से किस मंत्रालय से संबंधित है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय। वहीं जो दूसरा प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि कॉपी रैप आरटीपीसीआर से अलग है क्योंकि इसमें कोविड जांच में, तो यहां पर इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, पहला और दूसरा, मतलब कि सैंपल से वायरल आरएनए को अलग किया जाता है और दूसरा कि डीएनए एम्पलीफिकेशन भी इसमें किया जाता है। अब हम बढ़ते हैं आज के संपादकीय की ओर। ये रहा आज का संपादकीय जिसका शीर्षक है centre's bureau, और इस संपादकीय को लिया गया है Indian Express से, और यह संपादकीय gs paper टू में शामिल विषय सांविधिक, विनियामक और विभिन्न अर्धन्यायिक निकाय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार से। पहली बात तो यह कि आखिर इस संपादकीय का आधार क्या है, तो इसका आधार है महाराष्ट्र सरकार द्वारा राज्य में सीबीआई जांच पर रोक। मतलब यह कि महाराष्ट्र सरकार ने सीबीआई को जो जनरल कंसेंट दिया था उसे वापस ले लिया है, और महाराष्ट्र सरकार जनरल कंसेंट को वापस लेने वाली कोई पहली सरकार नहीं है, बल्कि इससे पहले आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और राजस्थान की सरकारों के द्वारा भी सीबीआई को जो जनरल कंसेंट दी गई थी उसे वापस ले लिया था। तो अभी हम यह देखते हैं कि आखिर यह जनरल कंसेंट होता क्या है। तो देखिए, सीबीआई के पास किसी भी मामले के जांच करने की शक्ति है, और सीबीआई को यह जो शक्ति मिली हुई है वह Delhi special police establishment act 1946 के द्वारा है। और हमें यह पता है कि सीबीआई की स्थापना 1963 में की गई है। अब देखिए कि Delhi special police establishment act 1946 के सेक्शन 6 में यह प्रावधान है कि सीबीआई किसी भी मामले की जांच जो किसी खास राज्य से संबंधित है या उसके क्षेत्राधिकार में आता है, तो इस तरह के मामलों की जांच की शुरुआत सीबीआई तभी कर सकती है जबकि संबंधित राज्य सरकार के द्वारा उसे इस तरह की जांच की अनुमति दी जाए। मतलब ये कि उस राज्य से अनुमति लेना सीबीआई के लिए आवश्यक है। आखिर ऐसा क्यों? तो इसका आधार संवैधानिक है। हमें यह पता है कि कानून व्यवस्था या लॉ एंड ऑर्डर राज्य सूची का विषय है, लेकिन वहीं इसके अपवाद भी हैं। आखिर वो अपवाद कौन से हैं, तो जरा देखिए अपवाद क्या है कि सीबीआई स्वतः संज्ञान मतलब स्वयं द्वारा केंद्र शासित प्रदेशों में अगर कोई मामला होता है, अगर कोई केस है तो उसकी जांच कर सकता है। उसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय अगर सीबीआई को देश में कहीं भी और किसी भी मामले की जांच का अगर आदेश देते हैं तो फिर उसके लिए सीबीआई को यह आवश्यक नहीं है कि वह राज्य से अनुमति ले। अब अगला सवाल यहां पर यह है कि सीबीआई से जब जनरल कंसेंट को वापस ले लिया जाता है किसी भी राज्य सरकार के द्वारा तो उसका क्या प्रभाव होता है। तो जरा प्रभाव देखिए। जनरल कंसेंट को वापस लेने के बाद सीबीआई उस राज्य से संबंधित मामले या केस या उसके क्षेत्राधिकार में आने वाली अगर कोई बात हो, जैसे कि मान लीजिए कि दिल्ली में अगर कोई अपराध हो रहा हो और उसका सूत्र अगर महाराष्ट्र में हो तो फिर उस सूत्र की जांच जो महाराष्ट्र में है वह सीबीआई नहीं कर सकती है। परंतु यहां पर यह उल्लेखनीय है कि जनरल कंसेंट को वापस लेने से पहले अगर किसी मामले की जांच सीबीआई कर रही है तो सीबीआई उस मामले की जांच आगे भी करती रहेगी। अब अगर राज्य स्तर पर सीबीआई द्वारा मामलों की जांच देखें तो उन जांच के आधार पर सीबीआई के तीन डिवीजन होते हैं। पहला डिवीजन कौन सा है? Anti corruption division. इस डिवीजन का मुख्य कार्य क्या है? इसका कार्य है कि लोक सेवकों, तो लोक सेवक चाहे वो केंद्र सरकार के अधीन हो चाहे वह राज्य सरकार के अधीन हो, और उनके विरुद्ध अगर भ्रष्टाचार का आरोप लगता है तो फिर एंटी करप्शन डिवीजन उसकी जांच करती है। दूसरा, इकोनॉमिक ऑफेंसेस डिवीजन, यह जांच करती है किन मामलों की? वित्तीय अपराध से संबंधित मामलों की, बैंक फ्रॉड की, मनी लॉन्ड्रिंग की। उसके अलावा तीसरा डिवीजन स्पेशल क्राइम डिवीजन, यह जांच करती है आंतरिक सुरक्षा, हत्या और ड्रग्स जैसे मामलों की। अब यहां पर यह प्रश्न है कि आखिर महाराष्ट्र सरकार ने सीबीआई को जो जनरल कंसेंट पहले दिया गया था उसे वापस क्यों लिया गया? तो देखिए, थोड़ा सा मामला राजनीतिक है, इसलिए हम उसे ऊपरी स्तर पर ही इसकी चर्चा करते हैं। हमें यह पता है कि सुशांत सिंह राजपूत की हत्या या आत्महत्या, तो जो भी मामला है उसमें हमें यह पता है कि मुंबई पुलिस के द्वारा किसी प्रकार का कोई एफआईआर दर्ज नहीं किया गया था, तो फिर यह मामला चला गया किसके पास? सीबीआई के पास। वहीं हालिया टीआरपी स्कैम पर अगर हम गौर करें तो इसके अंतर्गत पांच प्रमुख चैनलों पर केस किया गया है और मुंबई पुलिस ने उन चैनलों से संबंधित अधिकारियों और कर्मचारियों पर एफआईआर दर्ज किया है। तो अब महाराष्ट्र सरकार को इस बात का डर था कि कहीं यह जो टीआरपी स्कैम से संबंधित मामला है वह सीबीआई के स्पेशल क्राइम डिवीजन के पास ना चला जाए।
क्योंकि ठीक इसी तरह का एक टीआरपी मामला यूपी में भी देखा गया तो यूपी की सरकार ने उसे सीबीआई को दे दिया है। अब मामला यहां पर यह है कि जो वर्तमान विवाद दिख रहा है हमें सीबीआई को लेकर केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में, तो यह उस दृष्टिकोण को मजबूत करता है क्या कि विरोधी दल की राज्य सरकारें, मतलब केंद्र में अगर ए पार्टी की सरकार है और अगर अलग-अलग राज्यों में मान लें कि B party, C party, D party की सरकार है, तो यहां पर क्या है कि विरोधी दल की राज्य सरकार है, तो यह दृष्टिकोण काफी मजबूत हो रहा है कि केंद्र सरकार विरोधी दल की जो राज्य सरकारें होती है, सीबीआई का प्रयोग एक राजनीतिक उपकरण के रूप में उनके विरुद्ध करती है। और एक शब्द जो छह वर्षों से बड़ा सक्रिय है वह है सहकारी संघवाद। हमें यह पता है कि सहकारी संघवाद का अर्थ है कि राज्य की जो सरकारें हैं वह केंद्र सरकार की अधीनस्थ नहीं होती हैं, बल्कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों एक दूसरे के सहयोगी होते हैं। तो छह वर्षों में केंद्र और राज्य के बीच बेहतर संबंध के लिए जिस सहकारी संघवाद की अवधारणा पर बल दिया जा रहा है, वहीं यह देखा गया है कि व्यवहारिक स्तर पर इसमें कमी है। और इसके कई उदाहरण हैं, जैसे केंद्र सरकार के द्वारा सीबीआई का प्रयोग, वहीं जीएसटी क्षतिपूर्ति का मामला जो केंद्र और राज्यों के बीच में विवाद का एक कारण बना हुआ है। लेकिन इन सब के बावजूद जब भी जांच के संदर्भ में निष्पक्षता की बात आती है, निष्पक्षता से संबंधित प्रश्न खड़े होते हैं, तब हमेशा सरकार सीबीआई से जांच की बात कहती है। और केवल सीबीआई की जांच की बात सरकार ही नहीं करती है, बल्कि जो पीड़ित होते हैं वह भी सीबीआई से जांच की बात करते हैं। तो अब यहां महत्वपूर्ण यह है कि सीबीआई की जो छवि बनी हुई है उस छवि में कैसे सुधार हो, तो प्राथमिक दायित्व है किसका? खुद सीबीआई का। वहीं डायरेक्टर की नियुक्ति के लिए जो चयन प्रक्रिया होती है और उस चयन प्रक्रिया में जो पैनल होते हैं, उस पैनल में सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों पक्षों के लोगों का मौजूद रहना आवश्यक है। कई दशकों से सीबीआई का प्रयोग एक राजनीतिक उपकरण के रूप में होता आया है और यही कारण है कि सीबीआई को तोता की संज्ञा दी गई है। लेकिन अंत में यह तोता की ही जिम्मेदारी है कि उसे किस प्रकार के पिंजड़े में रहना है और किसकी धुन पर गाना गाना है। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने सीबीआई के जनरल कंसेंट सहित अन्य तथ्यों पर गौर किया।
ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि के संथनम समिति की अनुशंसा पर निम्न में से किसकी स्थापना की गई है? ऑप्शन ए केंद्रीय सतर्कता आयोग, ऑप्शन बी केंद्रीय जांच ब्यूरो, ऑप्शन सी ए और बी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.